हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का योयो के साथ अपने इस FADU engineer चैनल के ऊपर, जहां पे DC CIRCUIT की बिल्कुल जीरो टू हीरो वाली शुरुआत हमने कर दी है। आज सेशन नंबर फोर, जहां पे आपको देखना है बेसिक न्यूमेरिकल सीरीज पैरेलल के कुछ बेसिक न्यूमेरिकल्स जो ऑलरेडी हमने इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कर दिए हैं। सर क्यों ले रहे हो बेसिक न्यूमेरिकल्स? रीजन बता देता हूं। हम इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में लॉ को रट्टा मारते, लॉ को अप्लाई करना नहीं जानते। हमारी टेक्स्ट बुक में जितने सम्स है हम उतने ही सम्स को करके जाते हैं। आज मैं आपको आड़ा टेढ़ा सर्किट देने वाला हूं, आप उसको खुद होके कैलकुलेट करने वाले हो और बताने वाले हो कि क्या आ रहे हैं आपके आंसर्स। लेकिन उसके पहले इस भाई को, इस अपनी चैनल को, इस अपनी जर्नी को मोहब्बत वाली लाइक की बेहद ज्यादा जरूरत। फटाफट से लाइक ठोक दीजिए, प्यारा प्यारा शेयर तो होना बनता है एब्सोल्युटली। और जिनके साथ शेयर किया ना उनको जरूर Subscribe करिए इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पे आपको मिल रहे होंगे FIRST YEAR के साथ साथ second year, third year, GATE exam के भी कुछ लेक्चर्स जो एक्सक्लूसिव फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाले हैं। उसके साथ साथ WhatsApp Group, Instagram चैनल और Telegram चैनल की लिंक हमने यहाँ पे दे दी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इन सारी लिंक्स को आप क्लिक करके बिल्कुल इस बाबा की दरबार को ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे बताने चाहते हैं सर्किट के टाइप्स कितने हैं। Types of circuits, types of circuits, circuits, ठीक है। डिपेंडिंग ऑन, आ ये इंपॉर्टेंट है, depending on, depending on KVL and KCL के ऊपर डिपेंड होते हुए, ओहो डिपेंड होते हुए हमारे सर्किट के दो टाइप्स है। कितने टाइप्स हैं? दो टाइप्स है। पहला टाइप ये सबको प्यारा लगता है, that is series circuit, series circuit. And दूसरा टाइप यहां पे लगता है सबको थोड़ा सा इसके comparatively parallel circuit, series circuit और पैरेलल सर्किट, ठीक है। अब ये सीरीज सर्किट पैरेलल सर्किट होता क्या है, तो मैं फटाफट से यहाँ पे आपको कहना चाहता हूँ, already we have seen it, ठीक है। ये हमारे दो रजिस्टर्स है बड़े प्यारे, है ना, सुरेश और रमेश, आ, फाइव स्टार वाली एड। <laughs> तो यहाँ पे बनेगा ये आर वन, यहाँ पे बनेगा ये are to. और पैरेलल वाली कहानी ऐसी होती है, बस दिखने में थोड़ा सा सुरेश रमेश उल्टा पुल्टा ऊपर नीचे हो जाते हैं, ठीक है, तो इस अंदाज में आप इन सर्किट्स को दिखा सकते हो। तो this is what your R one, this is what your R two. ठीक है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ये हमारी बिल्कुल वोल्टेज डिफरेंट रहेगी यहाँ पे और यहाँ पे। तो this is gonna to be your V one, this is gonna to be your V two. यहाँ पे वोल्टेज सेम होगी, एब्सोल्यूट वाली वोल्टेज यहाँ पे सेम होगी, लेकिन यहाँ पे करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, that is I one and I two. तो यहाँ पे कुछ एक सेम, तो सीरीज में करंट सेम और वोल्टेज डिफरेंट, और पैरेलल में करंट डिफरेंट वोल्टेज सेम रखा जाता है। तो चलिए पहला नेटवर्क आपके सामने रखना चाहते हैं और यहाँ पे आप find out, find equivalent, equivalent circuit, equivalent circuit of following, of following network, of following network. ठीक है जी, फॉलोइंग नेटवर्क का आपको एक इक्विवेलेंट सर्किट फाइंड आउट करना है। कोई करंट कोई वोल्टेज नहीं, नॉर्मली आपको सिर्फ और सिर्फ सर्किट को यहाँ पे इक्विवेलेंटली डिस्ट्रीब्यूट करना है और इक्विवेलेंटली दिखाना है कि एक फाइनल रेजिस्टर कितना आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, मैंने यहाँ पे एक सर्किट ड्रॉ करना है इस तरीके से। सर्किट ड्रॉ करने के लिए थोड़ा समय जा सकता है क्योंकि मैं पेपर से इसको सीधा सीधा उठा रहा हूँ, मन का सर्किट देने में मज़ा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे इस अंदाज में दे दिया, यहाँ पे इसको ज्वाइन करना है। ठीक है, यहाँ पे भी एक आ गया, यहाँ पे भी एक आ गया, इधर और दो मैंने ज्वाइन करने हैं लाइक दिस, और यहाँ पे कहानी वापस से लाइक दिस। ओके, इनको इस प्रकार से आपको ज्वाइन करनी है। ठीक है, एक ही मिनट का समय देना, यहाँ से यहाँ तक ज्वाइन करना है। स्ट्रेट है तो ये शॉर्ट सर्किट बना दिया, यहाँ से यहाँ तक एक जंपर लगा दिया। जंपर मतलब वायर ऐसे जंप करके ऊपर से ऐसे जा रही है। ठीक है, यहाँ पे कनेक्शन नहीं है, तो ये टू ओम का है, ये भी कहानी बन रही है फिफ्टीन ओम की, ये बन रही है टेन टेन ओम के दो रजिस्टर्स यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं आपको। उसके साथ साथ फोर्टी और थर्टी वाली कहानी यहाँ पे आपको नजर आ रही है, तो फोर्टी और थर्टी यहाँ पे नजर आ रही है। ट्वेंटी ओम का यहाँ पे रजिस्टर है और this is gonna to be eight ohm. और आपको ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है। आपको कहा गया है find equivalent equivalent resistor between the point A and B. ठीक है, कोई टेंशन नहीं है, जमेगा, एब्सोल्यूट जमेगा। बस इस सर्किट को हमें प्रॉपरली रिजॉल्व करना होगा, प्रॉपरली ड्रॉ करना होगा। ठीक है, किस प्रकार से इसको ड्रॉ किया जाएगा बड़ी ध्यान से देखना। मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, इसको रीड्रॉ करते हैं। मैंने यहाँ पे पॉइंट एक रखना है और मैंने यहाँ पे एक पॉइंट रखना है। ठीक है, इनको रखते हुए मैंने यहाँ पे टू ओम का रजिस्टर रख दिया, मैंने यहाँ पे एक एट ओम का रजिस्टर रख दिया, क्योंकि ये मेरा पॉइंट ए है और ये मेरा पॉइंट बी है, तो ये टू ओम की कहानी बनेगी और ये एट ओम की कहानी बनेगी। अब एब्सोल्युटली ये 15 और 10 अगर आप इन दोनों को देखोगे तो this is going to be series. Again इन दोनों को देखोगे तो ये भी सीरीज में है और इन दोनों को देखोगे तो ये एक दूसरे के साथ सीरीज में है। और ये सारे लोग के बीच में एक कोई ना कोई इस तरीके का कनेक्शन आपको नजर आ रहा है जिसको हम कहते हैं पैरेलल, क्योंकि वहां से करंट डिस्ट्रीब्यूट होने की चांसेस ज्यादा है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे लगाना चाहता हूँ 25 का, क्योंकि 2 को कनेक्टेड है, तो यहाँ पे मैं पैरेलल में लगाना चाहता हूँ 25 वाला। उसके साथ साथ फिर पैरेलल में लगाना चाहता हूँ one more resistor which is going to be over here and another resistor which is going to be over here. ठीक है, ये थोड़ा उल्टा पुल्टा हो गया तो भी चिंता नहीं है। तो मैंने यहाँ पे पहले लिखना है 25 ओम, फिर मैंने लिखना है 50 and then I just have to write down again 150 वाला रजिस्टर। अब इसको सॉल्व करना मुझे बताइए कितना आसान हो गया, कितना ज्यादा आसान हो गया मेरे लिए ये सॉल्व करना। मैं यहाँ पे फटाफट से इसको इधर ही सॉल्व कर देता हूँ, अगर इधर नहीं तो आगे जाते हैं। ठीक है, तो इसको रीड्रॉ करते हैं। ये मेरा एक रजिस्टर, ठीक है, ये मेरा एक रजिस्टर यहाँ पे था, इधर एक था, ठीक है। तो हमने इसको रीड्रॉ वापस से करना है ताकि आपको इस स्लाइड में उसको प्रॉपरली देखने मिले। कर दिया आपने सॉल्व। ये था 50, ये भी था 50, ये था 25। आगे वाले दो देखते हैं, 2 और 8 वाली ये कहानी, 2 और 8 आप ओम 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 यहाँ पे लिख सकते हो। ओके, ओम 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 यहाँ पे लिख सकते हो बाबा जी। अब देखो 50 50 पैरेलल में है, ठीक है, तो यहाँ पे 50 पैरेलल विद 50 कराते हैं, इनका जो आंसर आएगा which is again parallel with 25। तो सॉल्व कैसे करना है देखो, हाँ सॉल्व कैसे करना है बड़ी ध्यान से देखो। मैं कहना चाहता हूँ 50 इंटू 50 अपॉन 50 प्लस 50 है ना, ऊपर मल्टीप्लीकेशन नीचे addition which is parallel to again 25। तो ये बन रहा है 2500 अपॉन 100, ये कट जाएगा एंड यहाँ पे बचेगा 25 पैरेलल विद 25, समझ रहे हैं, 25 parallel with 25। So again I just have to solve them very carefully. Line देखो कितनी सीधी आती है हमारी। नाउ 25 पैरेलल 25, तो वापस से 25 पैरेलल विद 25 को सॉल्व करने के लिए ऊपर कौन आएगा, ऊपर आएगा मल्टीप्लिकेशन, कर दो कर दो कर दो, ऊपर आएगा मल्टीप्लिकेशन नीचे आएगा एडिशन, ऊपर आएगा मल्टीप्लिकेशन नीचे आएगा एडिशन। तो ये 625 अपॉन 50 बनेगा। चेक करना कितना बन रहा है, मैं भी कैलसी से इसको सॉल्व करने जा रहा हूँ और यहाँ पे आंसर देखते हैं। मेरे ख्याल से ये बन रहा है 5 5, तो 12.5 की कहानी यहाँ पे बननी चाहिए आपको। और ये रजिस्टर वापस से इसको जोड़ दिया तो ये सर्किट देखो कितना प्यारा दिखेगा अभी। ये सर्किट इस प्रकार से आपको देखने मिल रहा होगा। वाह, ये तो बड़ा प्यार हो गया यार। यहाँ पे 12.5, यहाँ पे 2, यहाँ पे 8।
Therefore, therefore, therefore equivalent, equivalent resistor, equivalent resistor, resistor between, between A and B is, A and B is R A B. अब मुझे बताइए, आपको कंफ्यूजन हुआ ना, यहाँ से करंट भेजो, 2 से जो करंट जाएगा वही 12.5 से जाएगा, वही 8 की तरफ वापस आएगा, मतलब ये बनेगा सीरीज में, तो 2 प्लस 12.5 प्लस 8 और ये बन रहा है 22.5 ohm, which is the equivalent resistor between the points A and B. तो ये हमने किससे सॉल्व किया? ये हमने सॉल्व किया सीरीज सर्किट और पैरेलल सर्किट से। ओके, कई सारे बच्चों की डिमांड आ रही थी सर मतलब लेक्चर की लेंथ है ना थोड़ा इंक्रीज कर दीजिए। जरूर लेक्चर की लेंथ हम इंक्रीज कर रहे होंगे from the very next session, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस इस बाबा जी की दरबार के साथ आपको जुड़ जाना है, फटाफट शेयर और लाइक तो ठोक देना है और अपने फ्रेंड्स लोग को ज़रूर शेयर करना है कि भाई साहब यहाँ पे BEE की कहानी चल रही है, केमिस्ट्री की कहानी चल रही है और फिजिक्स की कहानी जल्दी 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 आने वाली है। ओके जी, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में योयो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.